बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam o alikum dear students, welcome to my channel. आज हम exercise 4.4 को कवर करने की कोशिश करेंगे। ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कोई मतलब ये नहीं कह सकते कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है। ये पूरी एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको आपने ध्यान से देखना है। और जो है वो इसका जो इंट्रोडक्शन था एक्सरसाइज का, कि इस एक्सरसाइज को करने से पहले आपको क्या क्या चीज़ें पता होनी चाहिए, हमने exercise 4.3 के वीडियो लेक्चर में उसको कवर किया है। तो अगर वो अभी तक आपने नहीं देखी तो देख लें, लेक्चर देख लें। और ऑब्जेक्टिव वाला एक लेक्चर हमने कवर किया था, उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें exercise 4.4 के रिलेटेड हमने डिस्कस की थी। अगर वो भी अभी तक आपने नहीं देखा तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसको भी लाजमी तौर पर वॉच करें। तो स्टार्ट करते हैं exercise 4.4 को। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को लाजमी subscribe करें। मेरा नया चैनल है, लेक्चर्स अपलोड कर रही हूँ आपके लिए, तो उम्मीद है कि आपको लेक्चर्स की समझ भी आ रही होगी। अगर कोई भी मिस्टेक हो या कोई भी चीज़ आपको समझ ना आए मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में और मेरे से कांटेक्ट भी आप कर सकते हैं। तो अभी एक्सरसाइज को हम स्टार्ट करते हैं, exercise 4.4 को। ये एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फिर कह रही हूँ। exercise 4.4 का क्वेश्चन नंबर 1 हमारे पास है कि find the 3 cube roots of 8 minus 8 27 minus 27 and 64, यानी कि इसके हमने 3 क्यूब रूट जो है वो फाइंड करने हैं। किस तरह से फाइंड करेंगे? अच्छा, तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन था उसमें है कि 8 का आपने 3 क्यूब रूट, क्यूब का वैसे मतलब भी 3 होता है, तो इट्स मीन कि आपने उसका जो है वो क्यूब ही आपने फाइंड करना है। तो जस्ट 8 दिया हुआ है तो ऑब्वियसली हम मैथ कर रहे हैं, तो सबसे पहले किसी भी वैल्यू को किसी के इक्वल हम रखते हैं। तो ये हमारे पास 8 जस्ट दिया हुआ है, तो हम कह सकते हैं कि लेट्स सपोज कि x be the cube root of 8, के हम कह सकते हैं कि x जो है वो इसका क्यूब रूट है, क्योंकि हमने फाइंड करना है। तो कोई भी चीज़ जब हमने फाइंड करनी होती है तो किसी भी वेरिएबल की इक्वल हम उसको रखते हैं, चाहे वो एक्स हो, वाई हो, जी हो या कोई भी दूसरा अल्फ़ाबेट हो। तो यहाँ पे हमने इसको एक्स के इक्वल रखा, एक्स इज इक्वल टू हमने कहा कि ये 8 है। अब क्यूब रूट फाइंड करना है तो इट्स मीन कि हमें तीन दोनों साइड्स पे जो है इसका क्यूब लेना पड़ेगा। हम क्यूब लेंगे, x cube is equal to 8 cube आ जाएगा। अब 8 जो है वो किसका क्यूब होता है, 8 हमारे पास जो है वो 2 का क्यूब होता है, तो हम x cube is equal to 2 cube लिख देंगे। अब ये जो है वो 2 यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे ये नेगेटिव का हो जाएगा, तो x cube minus 2 cube हम इसको इस तरह से लिखेंगे और विच इज़ इक्वल टू जो है वो 0 के आ जाएगा। अब ये फार्मूला हमारे पास होता है a cube minus b cube का, which is equal to a minus b, a square plus b square plus a b. तो ये फार्मूला हमने यहाँ पे यूज़ किया। ए हमारा एक्स है, बी हमारे पास 2 है, a minus b x minus 2 a square यानी कि एक्स का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर 2 का square and plus a b यानी कि एक्स और 2 यानी कि टू एक्स आ जाएगा। अब ये दो हमारे पास यहाँ पे इसके फैक्टर्स बन गए, एक एक्स माइनस टू और दूसरा x square plus four plus two x is equal to zero. अब ये x minus two is equal to zero है तो x is equal to two आ जाएगा। ये तो सिंपल हमारे पास वैल्यू निकल आई। जो सॉल्व करने वाली चीज़ है वो आपके पास सेकंड इक्वेशन बनती है, x square plus two x plus four is equal to zero. इसको हम सॉल्व करेंगे बाय यूजिंग क्वाड्रेटिक फार्मूला या फिर फैक्टराइजेशन। आप क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाए ज़्यादा ईजी रहेंगे।
Minus b plus minus under root b का स्क्वायर, क्योंकि हमने यहाँ पे क्यूब रूट ऑफ जो है वो एट फाइंड करने, तो अभी हमने क्यूब्स की जो फॉर्म थी वो देखी थी, three cube root of unity हमने देखा है जिसमें हमारे पास ओमेगा ओमेगा स्क्वायर है। तो अगर आप क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा के ये रूट्स फाइंड करेंगे ना तो आपके लिए क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करना आसान होगा, उसमें आप ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर्स को यूज़ कर सकेंगे। इस वजह से यहाँ पे हमने क्वाड्रेटिक फार्मूला को यूज़ किया, अदरवाइज़ हम इसकी फैक्टराइजेशन भी कर सकते हैं। अच्छा, minus b plus minus under root b square minus four a c divided by two a, b की जगह पे हमारा टू आ जाएगा, प्लस माइनस बी स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर माइनस फोर और ए आपके पास वन है, सी आपके पास फोर है, फोर इंटू फोर आ जाएगा, divided by two a, a one है तो टू इंटू वन आ गया। उसके बाद नेक्स्ट हमने इसको बस सिंप्लीफाई किया है, minus two plus minus under root four minus sixteen, ये फोर वन ज़ार फोर, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन हो जाएगा और डिवाइडेड बाई टू, सिक्सटीन में से फोर निकलेंगे तो माइनस ट्वेल्व आ जाएगा, minus two plus minus under root minus twelve over two, अब माइनस है तो माइनस अंडर रूट जो है वन हमारे पास आयोटा के इक्वल होता है तो हम इसको आयोटा के इक्वल रख सकते हैं, minus two plus minus under root twelve iota divided by two के आ जाएगा। अब ट्वेल्व का एग्जैक्ट अंडर रूट हमारे पास नहीं होता तो हम इसको मल्टीपल में लिख सकते हैं, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व होता है हमारे पास, फोर का जो अंडर रूट है वो हमारे पास होता है टू और under root three iota as it is यहाँ पे हमने लिख दी है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ से इन दोनों में से ये टू कॉमन आ जाएगा, minus one plus minus under root three iota और डिवाइडेड बाई टू है, ये टू और ये टू आपस में कैंसिल हो जाएंगे और ये फिर हमारे पास वैल्यू आ जाएगी minus one plus under root three iota जो है वो ओमेगा स्क्वायर। या आप इसको अगर कैंसिल ना करें तो टू बाहर एज इट इज़ मल्टीपल में आप लिख लें into minus one minus iota under root three और डिवाइडेड बाई टू इसके नीचे आ जाएगा और ये जो हमारे पास वैल्यू ये ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू होती है तो एक्स का जो आंसर आ जाएगा एक टू ओमेगा, यानी कि प्लस माइनस दोनों के साथ अगर करें तो एक हमारे पास टू ओमेगा आ जाएगा, एक टू ओमेगा का स्क्वायर आ जाएगा। और सोल्यूशन सेट एक हमारे पास जब हमने x minus two is equals to zero रखा था तो हमारा आंसर टू आया था, तो एक एक्स का जो आंसर है वो टू है, एक टू ओमेगा और एक टू ओमेगा का स्क्वायर है। इसके अलावा नेक्स्ट आपके पास माइनस एट है, ट्वेंटी सेवन है और सिक्सटी फोर है। सेम इसी इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हैं। सबसे पहले आपने एक्स की इक्वल जो है यहाँ पे तो माइनस एट है, मतलब सेम ही तकरीबन आपका आंसर आएगा, जस्ट यहाँ पे माइनस टू और माइनस टू ओमेगा स्क्वायर, बाकी सारे सेम स्टेप्स होंगे। इसको आपने सॉल्व करने है। अगर कोई भी मिस्ट आपको चीज़ समझ ना आए तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपको नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, तो वहाँ पे मैं आपको इसकी करेक्शन करवा दूँगी। बाकी सेम ये फार्मूला भी सेम लगना है, a cube just a cube plus b cube का फार्मूला लगना है और ये आपके पास a plus b a square minus a b plus b का स्क्वायर, जो ए माइनस बी का क्यूब का फार्मूला होता है वो सब में आगे जो है यहाँ पे प्लस आता है और यहाँ पे माइनस आता है। जब प्लस होगा तो यहाँ पे आपका प्लस आ जाएगा, ए प्लस बी आ जाएगा और यहाँ पे ए बी के साथ आपका क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। बाकी सेम इसी तरीके से आपने सॉल्व करना है और इसका आंसर आपके पास minus two two omega and minus two omega का स्क्वायर आ जाएगा। उसके बाद आगे ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी सेवन का जो क्यूब हमारे पास है वो हमारे पास होता है थ्री, यानी कि थ्री को हम मल्टीप्लाई करें थ्री टाइम तो आपके पास ट्वेंटी सेवन आ जाता है।
तो यहाँ पे a cube minus b cube का again formula a minus b a square plus a b plus b का स्केयर, और फिर सिंपल इसी तरह से ये ज़ीरो के इक्वल दोनों को रख लेंगे वन बाय वन और क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा के आपने इसको सॉल्व कर लेना और जहाँ पे भी आपका three three omega and three omega square जो है वो इस क्वेश्चन का आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, ठीक है, इसलिए इसके ऊपर हम बहुत ज़्यादा और टाइम नहीं लगाएंगे, एक पार्ट आपको करवा दिया है। और इसी तरह से आपने आगे twenty seven minus twenty seven भी है और फिर आगे सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर का four four omega and four omega square answer आएगा। अच्छा जी, उसके बाद नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके पास ये है वन प्लस जो सेकंड इसका पार्ट है इसको जस्ट हमने जो है वो सॉल्व करना है। One plus omega minus omega square और इसकी पावर में आपके पास क्या है एट है, इनकी होल पावर आपको दी हुई है एट। तो यहाँ पे आप जो चीज़ अभी हम पढ़ के जो है वो हमने देखी थी 4.3 एक्सरसाइज में, सॉरी उसके एंड पे हमने इस क्वेश्चन चीज़ को डिस्कस किया था। One plus omega plus omega square is equal to zero के होता है। यहाँ से हम ओमेगा स्केयर की वन प्लस ओमेगा की ओमेगा की वैल्यूज़ जो है वो यहाँ से हम निकाल सकते हैं इस तरह के टाइप के क्वेश्चन में। वैसे तो हमारे पास ओमेगा स्केयर की जो रूट्स की जो वैल्यूज़ हैं वो तो डिफरेंट है, वो तो अभी हमने डिस्कस किया minus one under root three iota divided by two इस तरह से। लेकिन जब इस तरह के क्वेश्चन आएंगे सिंपल आपने उनको सॉल्व करना होगा तो आप फिर ये टर्म यूज़ कर सकते हैं one plus omega plus omega square. तो यहाँ पे वन प्लस ओमेगा की जगह पे हम माइनस ओमेगा स्केयर लगा देंगे और साथ में आगे ऑलरेडी यहाँ पे माइनस ओमेगा स्केयर है, ये माइनस ओमेगा स्केयर और minus omega square minus two omega square बन जाएगा। अब minus two omega square minus two का अलग से हम एट पावर में ले लेंगे और ओमेगा स्केयर को अलग से पावर में ले लेंगे। जब टू को एट टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू फिफ्टी सिक्स और टू एट ज़ार सिक्सटीन ओमेगा सिक्सटीन आ जाएगा। अब इस ओमेगा सिक्सटीन को हमने फैक्टराइज करना है तो ओमेगा फिफ्टीन डॉट ओमेगा हम इसको लिख सकते हैं क्योंकि हमें क्यूब चाहिए होता है ओमेगा में। जब आयोटा हम सॉल्व करते हैं तो स्केयर चाहिए होता है, जब ओमेगा को सॉल्व करते हैं तो हमें क्यूब चाहिए होता है क्योंकि इसकी जगह पे हम वन पुट कर सकते हैं। थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन हो जाएगा और टू फिफ्टी सिक्स वन की पावर फाइव और डॉट ओमेगा और ओमेगा क्यूब की जगह पे हमने वन लगाया, फिर टू फिफ्टी सिक्स ओमेगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है omega twenty eight plus omega twenty nine plus one. यहाँ पे ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन को सेम इसी तरह से जैसे हमने अभी ओमेगा सिक्सटीन को हमने फैक्टराइज किया था इसी तरह इसको भी हम ओमेगा क्यूब के फॉर्म में लेके जाएंगे। सबसे पहले omega twenty seven dot omega लिखा, यानी कि थ्री के मल्टीपल वाली वैल्यूज़ हमने लिखी है। यहाँ पे ट्वेंटी नाइन था तो ओमेगा स्केयर और साथ में ट्वेंटी सेवन लिख दिया, ट्वेंटी सेवन और टू दोबारा से ट्वेंटी नाइन बन जाएगा प्लस वन। यहाँ पे थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन तो ओमेगा क्यूब और power nine dot omega plus omega square और यहाँ पे इसी तरह से ओमेगा क्यूब और साथ में नाइन प्लस वन, यहाँ पे वन लगा देंगे, वन की power nine dot omega plus omega square, one की पावर नाइन प्लस ओमेगा, यहाँ पे omega plus omega square plus one बन जाएगा। तो ये चीज़ हम पढ़ चुके हैं, one plus omega plus omega square equals to zero के होता है, तो ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आपके पास है one plus omega minus omega square into one minus omega plus omega square.
अब वन प्लस ओमेगा जो है इक्वल्स टू होता है माइनस ओमेगा के, यहाँ पे हमने लगा दिया। यहाँ पे भी one plus omega minus omega की इक्वल होता है तो यहाँ पे हमने माइनस ओमेगा लिख दिया। यहाँ पे माइनस टू ओमेगा स्क्वायर, यहाँ पे माइनस टू ओमेगा बन जाएगा और टू टू आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो four omega square omega से मल्टीप्लाई होगा तो ओमेगा क्यूब बन जाएगा। ओमेगा क्यूब की जगह पे हमने वन पुट कर दिया तो आंसर आपके पास क्या आ गया, फोर आ गया। नेक्स्ट इसका पार्ट आपके पास है minus one plus under root minus three divided by two and plus into minus one minus under root minus three over two की पावर सेवन। ये जो टर्म है ओमेगा की इक्वल होती है, ओमेगा की पावर सेवन हम लिख लेंगे, प्लस ये जो टर्म है हमारे पास ओमेगा स्क्वायर की इक्वल होती है, हम इसकी पावर सेवन लिख देंगे। यहाँ पे ओमेगा सेवन और यहाँ पे ओमेगा टू सेवन ज़ार फोर्टीन आ जाएगा। अब ओमेगा सेवन को हमने क्यूब की फॉर्म में लेके जाना है तो ओमेगा डॉट ओमेगा सिक्स लिख लेंगे। यहाँ पे ओमेगा फोर्टीन को लेके जाना है थ्री के मल्टीपल्स में तो ट्वेल्व लिख लेंगे, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व आ जाएगा। तो यहाँ पे थ्री टू ज़ार सिक्स आ गया, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, ओमेगा क्यूब की जगह पे वन लगाया, यहाँ पे भी वन लगाया, ये ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर और ये बन गया omega plus omega square which is equal to minus one. इस जो स्टेटमेंट है ये one plus omega plus omega square is equal to zero की होती है। तो ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर ये वन इस साइड पे पॉजिटिव का है, यहाँ पे आके ये नेगेटिव का हो जाएगा, तो ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर की जगह पे हम सिंपल माइनस वन पुट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास पार्ट है जी, पार्ट नंबर फाइव, पार्ट नंबर फाइव हमारे पास है minus one plus under root minus three की power five plus minus one minus under root minus three की पावर फाइव। अब टू ओमेगा, वैसे ओमेगा की जो हमारे पास वैल्यू होती है वो minus one plus under root minus three over two होता है ना, तो टू जब ओमेगा के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये वैल्यू बन जाएगी टू, ये जो वैल्यू है ये टू ओमेगा की वैल्यू बन जाएगी। Two omega is equals to minus one plus under root minus three, और ये इसी तरह से हमारे पास minus one minus under root three over two omega square की इक्वल होती है, तो जो नीचे वाला टू है वो यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो ये टू ओमेगा की वैल्यू बन जाएगी। तो हमने सिंपल यहाँ पे इसकी जगह पे टू ओमेगा पुट कर दिया, यहाँ पे टू ओमेगा स्क्वायर पुट कर दिया। टू की पावर फाइव ली तो थर्टी टू आ गया, थर्टी टू ओमेगा की पावर फाइव और यहाँ पे भी थर्टी टू ओमेगा की पावर टेन आ जाएगी। दोनों में से थर्टी टू को कॉमन लिया, अंदर ओमेगा की पावर फाइव प्लस ओमेगा की पावर टेन बन गई। ओमेगा की पावर फाइव को हम थ्री के मल्टीपल में लेके गए तो omega square dot omega cube, और ओमेगा टेन को हमने थ्री के मल्टीपल में लेके जाना है तो ओमेगा नाइन आ जाएगा। फिर नाइन को हम थ्री क्रॉस थ्री कर सकते हैं, ये ओमेगा स्क्वायर यहाँ पे वन लगा देंगे और ये ओमेगा क्यूब की जगह पे यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में हमने वन लगाया। अब ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर अभी हमने देखा था omega plus omega square is equal to minus one के होता है, तो थर्टी टू एज इट इज़ आएगा, साथ में माइनस वन और माइनस थर्टी टू इस क्वेश्चन का आपके पास आंसर आ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्स का cube minus y cube is equals to x minus y, x minus omega y and x minus omega square y. Simple सा क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है, देख ले। इन दोनों टर्म्स को पहले हम मल्टीप्लाई करेंगे और फिर हम जो इन दोनों को बल्कि प्रूव करना है ना, तो राइट हैंड साइड को हम लेंगे। इसकी राइट हैंड साइड हमारे पास ये है x minus y, x minus omega y, x minus omega square y. तो एक्स माइनस वाई को लिया, यहाँ से एक्स माइनस ओमेगा वाई आ जाएगा और साथ में ये हमारे पास x minus x omega square y. अब इन दोनों टर्म्स को पहले आपस में मल्टीप्लाई करना है, एक्स को एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया एक्स का स्क्वायर, एक्स को ओमेगा स्क्वायर वाई के साथ मल्टीप्लाई, ओमेगा वाई को एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो माइनस ओमेगा एक्स वाई, फिर इसी तरह से एक्स को ओमेगा स्क्वायर वाई के साथ किया तो ओमेगा स्क्वायर एक्स वाई, और ओमेगा वाई को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो ओमेगा क्यूब वाई स्क्वायर आ जाएगा। अब जो है वो कॉमन जो लेने वाली टर्म्स हैं उनको हम कॉमन ले लेंगे और जहाँ पे ओमेगा क्यूब है वहाँ पे वन पुट कर देंगे। X minus y x square, यहाँ से इन दोनों टर्म्स में से एक्स और वाई कॉमन आ सकता है, इनको हमने कॉमन ले लिया और यहाँ पे अंदर आपके पास ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ पे omega cube dot y square आ जाएगा। यहाँ पे हमारे पास माइनस वन पुट कर देंगे, ओमेगा क्यूब की जगह पे वन पुट किया तो ये बन गया x square plus x y plus y का स्क्वायर। अब या तो सिंपल आप इसको मल्टीप्लाई करके भी देख सकते हैं और वैसे आपके पास ये फार्मूला भी बन गया a cube minus b cube equals to a minus b a square plus a b plus b square. अगर x cube minus y cube हो तो ये फार्मूला दोबारा से बनता है आपके पास, तो आप डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं। दरमियान में आप मेंशन कर दें कि ये फार्मूला आपके पास होता है a cube minus b cube का, इसकी वजह से आपने ये लगा दिया। या फिर आप मल्टीप्लाई करना चाहें तो पहले एक्स को इन तीनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई किया, x cube x square y x y square, फिर वाई को तीनों के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये जो दरमियान वाली सारी टर्म्स थी ये कैंसिल हो गई और आपके पास just x cube minus y cube बच गया। ये आपकी लेफ्ट हैंड साइड तो ये प्रूव हो चुकी हुई है। उसके बाद नेक्स्ट डे वाला क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें जो स्टेप्स हैं इसकी भी राइट हैंड साइड को हम लेंगे और लेफ्ट हैंड साइड प्रूव कर देंगे। इसके भी ये पहले वाली लास्ट वाली दोनों टर्म्स को पहले मल्टीप्लाई करना है, फिर इनको मल्टीप्लाई करके इसमें से जो चीज़ें कॉमन आती है इसको मैं आपको दिखा देती हूँ। ओके, तो यहाँ पे देखें आप, यहाँ पे एक्स इन दोनों टर्म्स को आपस में मल्टीप्लाई करना है। एक्स को एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया, एक्स स्क्वायर आ गया, फिर एक्स को ओमेगा स्क्वायर वाई के साथ मल्टीप्लाई किया तो ओमेगा स्क्वायर एक्स वाई आ गया। फिर आपने जो है वो एक्स को मल्टीप्लाई किया ओमेगा जेड के साथ तो ओमेगा एक्स जेड आ गया। फिर इस तरह ओमेगा वाई को आपने इन तीनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये तीनों टर्म्स आई। फिर आपने ओमेगा स्क्वायर जेड को इन तीनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये लास्ट वाली तीनों टर्म्स आ गई। अब इनमें से जो जो चीज़ें कॉमन आ सकती हैं, मीन्स कि जैसे यहाँ पे ये एक्स और वाई की जो टर्म्स हैं उनको हम एक साथ लिख देंगे, जो वाई और जेड की टर्म्स हैं उनमें से हम वाई और जेड को कॉमन ले लेंगे, जो जेड और एक्स की टर्म है उनमें से हम जेड और एक्स को कॉमन ले लेंगे। ये हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा इसमें। ये देखें इस स्टेप में हमने यही प्रोसेस फॉलो किया जो मैं अभी आपको बता रही थी। यहाँ पे जो है वो हमने ओमेगा क्यूब की जगह पे जस्ट हमने जो है वो वन पुट कर दिया जहाँ जहाँ पे ओमेगा क्यूब था, और बाकी हमने यहाँ पे देखें एक्स और वाई जो है ये कॉमन था हमारे पास, ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर ये वाली जो दोनों टर्म्स थी इनमें से हमने एक्स और वाई को कॉमन लिया। फिर उसके बाद एक्स और जेड जो है यहाँ पे और जहाँ पे हमारा एक्स और जेड कॉमन था, यहाँ इस स्टेप में एक जो टर्म है वो मिसिंग है हमारे पास ओमेगा स्क्वायर जेड एक्स की। यहाँ पे जब हमने मल्टीप्लाई किया था, ये स्टेप मैं आपको दोबारा से रिपीट करवा देती हूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। ये देखें यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर जेड और जहाँ पे आपके पास जो है ये ओमेगा एक्स जेड, तो इन दोनों में जेड और एक्स कॉमन है ना, तो इस वजह से हमने यहाँ पे जेड और एक्स कॉमन लिया और अंदर ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर हमारे पास रह जाएगा। जस्ट एक टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है।
अच्छा, नेक्स्ट अब जो है वो हमारे पास जो कॉमन है वो वाई और जी है, तो इन दोनों में वाई और जी कॉमन था, ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा और साथ में वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर आ जाएगा। ये जो हमारे पास जहाँ जहाँ पे हमने वाई क्यूब ओमेगा क्यूब की जगह पे जहाँ पे हमने वन पुट किया था। उसके बाद नेक्स्ट अब हम ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर की जगह पे माइनस वन पुट कर देंगे अगले स्टेप में तीनों जगहों पे, और जब माइनस वन पुट करेंगे तो ये सारी टर्म्स माइनस की हो जाएंगी। तो ये आपके पास x square y square z square minus x z minus y z minus z x आ गया। अब ये आपके पास फार्मूला भी बन सकता है a cube plus b cube plus c cube का, या फिर जो है वो आप इनको मल्टीप्लाई करें वन बाय वन करके और एक्स को सबके साथ मल्टीप्लाई करें, आपके पास बाकी सारी टर्म्स कैंसिल हो जाएंगी, जस्ट आपके पास एक्स क्यूब बचेगा। वाई को सबके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास और एक आपके पास एक्स वाई जेड बचेगा। फिर आपके पास वाई के साथ सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई क्यूब और एक्स वाई जेड बचेगा माइनस के साथ, और एक जेड को मल्टीप्लाई करेंगे तो z cube minus x y z बचेगा। फिर वो माइनस माइनस वाली तीनों टर्म्स आपस में ऐड होंगी तो minus three x y z बना देंगी और आपका आंसर ये बन जाएगा x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. तो ये क्वेश्चन था। उसके बाद इसका जो सेकंड पार्ट है ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम देख लेते हैं। ये one plus omega plus one plus omega square one plus omega four one plus omega eight up to so on, इसके two n factors equals to जो है वो ये वन के हैं। तो यहाँ पे हमने जो है वो क्या किया है, वन बाय वन करके one plus omega one plus omega square one plus omega and one plus omega square, यानी कि ओमेगा फोर को हमने सॉल्व किया, ओमेगा डॉट ओमेगा क्यूब किया तो ओमेगा क्यूब की जगह पे वन आ गया तो वो ओमेगा आ गया, तो ये हमारे पास ओमेगा आ जाएगा। और ओमेगा एट को जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास बन जाएगा ओमेगा एट को जब सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा ओमेगा स्क्वायर डॉट ओमेगा सिक्स लिखेंगे और omega square dot omega six जो है ये थ्री और टू आ जाएगा, तो omega square into one equals to omega square के आ जाएगा। ठीक है, होप सो कि ये आपके लिए विजिबल होगा। यहाँ पे ये साथ में मेंशन भी है omega eight equals to omega square के। ठीक है, तो यहाँ पे हमने ओमेगा स्क्वायर इस वजह से लगा दिया है। अब वन प्लस ओमेगा और वन प्लस ओमेगा स्क्वायर एक साइड पे और one plus omega one plus omega square एक साइड पे up to so n factors तक हम इसको लिया। अब यहाँ पे इन दोनों को आपस में अंदर मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करना है, तो one plus omega omega square equals to one के जीरो के होता है, यहाँ पे भी जीरो लगा दिया। One plus omega plus omega square zero के इक्वल होता है, यहाँ पे भी जीरो लगा दिया। Zero plus one zero plus one मतलब अप टू सो ऑन ये वन तक जाएंगे तो ये एन फैक्टर्स इक्वल्स टू किसके बनता है, वन के बनता है, ये इसकी राइट हैंड साइड है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन एक दफ़ा इसको जो है वो हम देख लेते हैं। इसमें है कि if omega is the root of x square plus x plus one is equals to zero, show that its other root is omega square and prove that omega cube is equals to one. तो x square plus x plus one is equals to zero को हमने लिखा। अब इसने चूँकि बताया कि ओमेगा इसका दूसरा रूट है तो ओमेगा इज़ द रूट, तो हम पुट कर देंगे एक्स की जगह पे omega, omega square plus omega plus one is equal to zero. उसके बाद x is equal to omega square put कर देंगे तो ये ओमेगा स्क्वायर का square plus omega square plus one is equal to zero के आ जाएगा। यहाँ पे ये टर्म आपके पास बन जाएगी omega four plus omega square plus one, इसको आपने इक्वेशन नंबर थ्री, ये इक्वेशन नंबर वन है, ये इक्वेशन नंबर टू और ये इक्वेशन नंबर थ्री बन गई। इसमें हमने अब ओमेगा को, ओमेगा स्क्वायर को प्लस और माइनस किया है और यहाँ पे ये जो फर्स्ट ये वाली तीनों टर्म्स है ये फार्मूला बना देंगी ए प्लस बी के होल स्क्वायर का। ए हमारे पास ओमेगा स्क्वायर है और बी हमारे पास वन है और minus omega square as it is आ जाएगा। अब यहाँ पे अब हमने कहा था कि इसको ओमेगा स्क्वायर को प्लस भी किया माइनस भी किया, तो एक दफ़ा इसको प्लस के साथ लिखेंगे और एक दफ़ा माइनस के साथ, omega square plus one plus omega and omega square plus one minus omega. अब ये दोनों ज़ीरो के इक्वल हो जाएंगे। तो नेक्स्ट आपके पास ये वाली जो टर्म तो जीरो के इक्वल होती है, omega plus omega square plus one या one plus omega plus omega square zero के इक्वल होती है, तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो इक्वल टू जीरो के आ जाएगा। उसके बाद ओमेगा स्क्वायर इसका दूसरा रूट था, तो तीसरी इक्वेशन में से दूसरी इक्वेशन को माइनस कर देंगे तो ये बन जाएगा omega four minus omega is equal to zero के बन जाएगा। और यहाँ से ओमेगा को कॉमन लेंगे, omega cube minus one is equal to zero, और यहाँ पे ओमेगा जो है वो not is equal to zero है, तो omega cube minus one is equal to zero के आ जाएगा और ओमेगा क्यूब की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। ये चीज़ हमने यहाँ पे प्रूव करनी थी कि ओमेगा क्यूब इक्वल्स टू किसके होना चाहिए, वन के होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, prove the complex cube root of minus one और अंडर, यानी कि वन के हमने बताना है कि इसके जो क्यूब रूट्स हैं वो one plus under root three iota over two and one minus under root three iota over two हैं। और ये भी चीज़ प्रूव करनी है कि इसकी पावर नाइन और इसकी भी पावर नाइन हो तो ये इक्वल्स टू माइनस टू के आता है। तो सबसे पहले हम ये चीज़ प्रूव करते हैं कि let x be the cube root of minus one, then अगर हम ये पुट करते हैं तो हम कहेंगे कि x is equal to minus one की पावर वन ओवर थ्री। दोनों साइड पे फिर क्यूब रूट यानी कि इस तरह से हम एक रूट लेंगे तो ये वन के साथ से रूट कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि इसकी ऑलरेडी पावर थ्री थी, या और फिर x cube is equal to minus one के आ जाएगा। फिर x cube plus one is equal to zero हम रखेंगे, ये वन इधर नेगेटिव का है, यहाँ पे ये पॉजिटिव हो जाएगा, x cube plus one is equal to zero के हो जाएगा। अब ए क्यूब प्लस बी क्यूब का formula a plus b a square minus a b plus b का स्क्वायर। अब x plus one equals to zero या फिर x square minus x plus one is equals to zero, तो x की वैल्यू एक माइनस वन आ गई है। दूसरा हम बाय यूजिंग क्वाड्रेटिक फार्मूला इसको सॉल्व करेंगे, माइनस इंटू माइनस वन यानी कि b minus b plus minus b square minus four a c divided by two a, तो ये बन जाएगा one plus minus under root one minus four and one plus minus under root minus three over two. Minus को जो है वो हम इसको एक दफ़ा प्लस में और एक दफ़ा माइनस में लिख सकते हैं, तो ये इसके जो है वो क्यूब रूट्स हैं। तो इट्स मीन कि जो हमने चीज़ प्रूव कर दी है कि माइनस वन के जो रूट्स हैं वो one plus under root three iota over two and one minus under root three iota over two हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ हमने प्रूव करनी है वो ये है कि now we have to prove that ये इसकी जो पावर्स हैं ये इक्वल्स टू माइनस टू के है। तो किस तरह से करेंगे, one plus under root three over two ये हमारे पास माइनस ओमेगा के इक्वल होता है, लगा दिया माइनस ओमेगा, ये हमारे पास माइनस ओमेगा स्क्वायर के इक्वल होता है, तो हमने यहाँ पे माइनस ओमेगा स्क्वायर लगा दिया।
और दोनों की पावर्स जो है वो हमने नाइन नाइन लिख दी है। अब यहाँ पे जो है ये टू नाइन चार एटीन हो जाएगा, माइनस ओमेगा एटीन और माइनस ओमेगा नाइन लिख देंगे। अब एटीन को फैक्टराइज करेंगे क्यूब की फॉर्म में तो थ्री सिक्स आर एटीन, तो minus omega three six are eighteen, three की जगह पे ओमेगा क्यूब की जगह पे वन लगा देंगे और वन माइनस वन की पावर यहाँ पे थ्री को नाइन को भी फैक्टराइज करेंगे, थ्री थ्री ज़ार नाइन हो जाएगा, तो ये आपके पास one minus one minus one minus one आ जाएगा, which is equals to minus two. यहाँ पे ये वाला माइनस भी था ना, तो इधर यहाँ पे ये मिसिंग है, तो minus one minus one equals to किसके आ जाएगा, माइनस टू के, और ये चीज़ हमने प्रूव करनी थी। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है question number six. Question number six है कि if omega is the cube root of unity, form an equation whose roots are two omega and two omega square. ठीक है कि omega cube root of unity है, अब हमने एक इक्वेशन बनानी है जिसके रूट्स टू ओमेगा और टू ओमेगा स्क्वायर के हों, तो alpha is equal to two omega and beta is equal to two omega square हम ले लेंगे। इस इक्वेशन को भी हमने जो ऑब्जेक्टिव वाली लेक्चर हमने कवर किया था उसमें हम इस तरह के क्वेश्चन भी किए थे जिसमें हमने इक्वेशन बनाई थी, सम और प्रोडक्ट फाइंड किया था, और एक्सरसाइज 4.1 के क्वेश्चन में भी इन क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया इस तरह। S is equals to alpha plus beta, sum ले लेंगे दोनों रूट्स का, तो टू को कॉमन लेंगे, ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा which is equals to minus one, तो सम इसका माइनस टू आ जाएगा। प्रोडक्ट लेंगे तो फोर ओमेगा क्यूब आ जाएगा, क्यूब की जगह पे वन लगा देंगे तो सिंपल फोर आ जाएगा। इक्वेशन हमारे पास होती है x square minus x x plus p is equals to zero. यहाँ पे एस की जगह पे माइनस टू लगा देंगे, पी की जगह पे फोर लगा देंगे, तो x square plus two x plus four, ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट पार्ट में हमने fourth root of unity find करने हैं। ठीक है, पीछे हमने जो है वो थ्री क्यूब रूट, अब यहाँ पे हमने फोर्थ रूट जो है वो फाइंड करना है, तो सेम प्रोसीजर होगा जिस तरह हमने थ्री क्यूब रूट फाइंड किए थे, जस्ट यहाँ पे क्या होगा कि हमने पावर फोर में लेनी है। ठीक है, तो एक क्वेश्चन करवाती हूँ इसका भी, सिक्सटीन का हमने फोर्थ रूट लेना है, तो x is equals to sixteen की पावर वन ओवर फोर हम जो है वो लिख देंगे, और x four is equals to किसके आ जाएगा, सिक्सटीन के आ जाएगा, और सिक्सटीन यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे ये नेगेटिव को हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस सिक्सटीन किसका स्क्वायर होता है, फोर का, तो फोर स्क्वायर लिख देंगे इज इक्वल्स टू जीरो के आ जाएगा। ठीक है, या अब ये a square minus b square हमारे पास बन गया, तो a minus b a plus b, a हमारे पास एक्स स्क्वायर है, बी हमारे पास फोर है, तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर और एक्स स्क्वायर प्लस फोर आ जाएगा। एक्स स्क्वायर माइनस फोर की जगह पे दोबारा हम फार्मूला लगा सकते हैं a square minus b square का, which is equal to x minus two x plus two, क्योंकि फोर टू का स्क्वायर होता है, तो x minus two x plus two और x square plus four is equal to zero. अब यहाँ से दो वैल्यूज़ तो ये आ गई, एक एक्स की वैल्यू टू आ जाएगी और एक एक्स की वैल्यू माइनस टू आ जाएगी, और एक्स स्क्वायर प्लस फोर की जगह पे हम इसको लेंगे तो ये माइनस फोर हो जाएगा, और अंडर रूट लेंगे तो plus minus under root four iota, और फोर का जो अंडर रूट है वो टू होता है, तो प्लस माइनस टू आयोटा, तो इट्स मीन कि एक पॉजिटिव फोर रूट रूट आने चाहिए, मतलब फोर वैल्यूज आनी चाहिए, two minus two, two iota and minus two iota, इसका आंसर आ जाएगी। इस तरह आगे एटी वन है।
तो सबसे पहले आपने दोनों साइड पे जो है वो इसकी इसने खुद कहना है कि let x be the fourth root of eighty one then x is equals to eighty one की पावर में वन ओवर फोर लिख देना। फिर दोनों साइड पे फोर्थ रूट यानी कि फोर्थ स्क्वायर रूट लेना है, फोर्थ के साथ दोनों साइड पे पावर्स में मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ से ये कैंसिल आउट हो जाएगा और x is equals to x four is equals to eighty one रह जाएगा आपके पास। फिर सेम इसी तरह से एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर बना लेना और एटी वन जिसका स्क्वायर है वो भी साथ में नाइन लिख दिया। फिर a square minus b square यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस नाइन और एक्स स्क्वायर प्लस नाइन और एक्स स्क्वायर माइनस नाइन की जगह पे दोबारा x minus three x plus three आ जाएगा और एक्स स्क्वायर प्लस नाइन। तो एक्स की वैल्यू जो इसके रूट्स हैं वो three minus three, three iota and minus three iota आ जाएंगे। सेम इसी तरीके से आपने इसको सॉल्व करना है। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास जो है वो fourth root of six twenty five है, इसमें भी सेम प्रोसीजर फॉलो करना है और इसके रूट्स आपके पास five minus five, five iota and minus five iota आ जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास है जी सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस। इन इक्वेशन को सिंप्लीफाई जस्ट आपने करना है। टू एक्स का four minus thirty two is equals to zero. सबसे पहले आपने इस इक्वेशन को टू के साथ डिवाइड कर देना, यानी कि एक्स के साथ जो भी कांस्टेंट होगा, कोफिशिएंट होगा, उसके साथ डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस सिक्सटीन बन जाएगा। ये क्वेश्चन अभी हम पीछे सिक्सटीन का क्यूब रूट फाइंड किया तो ये सॉल्व करके आए हैं। सेम दोबारा से वही स्टेप्स यहाँ पे फॉलो करने हैं। एक्स फोर माइनस फोर का स्क्वायर तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बनेगा और x square minus four x square plus four a minus b और ए प्लस बी दोबारा से फार्मूला लगाया और x square plus four is equals to zero. एक एक्स की वैल्यू जो है वो प्लस माइनस टू और एक प्लस माइनस टू आयोटा आ जाएगी। फिर इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे भी आपने थ्री के साथ इक्वेशन को डिवाइड किया है तो फिर वाई की power five minus eighty one y आ गया, जहाँ से फाइव है ना तो फाइव की जगह पे आपने फोर करना है तो एक वाई को कॉमन ले लेंगे, y four minus eighty one आ जाएगा। एक वाई की वैल्यू जीरो और एक y four minus eighty one आ गया। फिर एटी वन इसी तरह से नाइन का स्क्वायर है तो ये सेम प्रोसीजर है जो भी हमने एटी वन के फोर्थ रूट फाइंड किया, आगे से सेम इसी तरह से करना है। Next question, x cube plus x square plus x plus one is equals to zero. इन दोनों में से एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लेना है, इन दोनों में से वन को कॉमन ले लेना है, तो ये फैक्टराइजेशन के थ्रू होगी। एक्स स्क्वायर को कॉमन लेंगे, एक्स प्लस वन, वन को कॉमन लेंगे, एक्स प्लस वन, एक आपके पास एक्स प्लस वन आ जाएगा, एक एक्स स्क्वायर प्लस वन आ जाएगा। ये जो एक्स स्क्वायर प्लस वन है सिंपल इसको भी सॉल्व करना है, x square is equals to minus one के आ जाएगा, तो अंडर रूट ले लेंगे दोनों साइड पे, x is equals to plus minus under root minus one, यानी कि प्लस माइनस आयोटा और माइनस वन आपका इसका आंसर आएगा। फिर इसी तरह से नेक्स्ट आपके पास five x five minus five x is equals to zero है, यहाँ से फाइव एक्स को कॉमन लिया, एक्स फोर माइनस वन आपके पास रह जाएगा और five x is equal to zero means कि एक्स की एक वैल्यू जीरो आ गई और दूसरी आप एक्स स्क्वायर माइनस एक्स की पावर फोर माइनस वन यानी कि a square minus b square a plus b, a square plus b A minus B A plus B आ जाएगा और यहाँ पे दोबारा से आप A minus B A plus B लगाएंगे और एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह पे इसको सॉल्व करेंगे और यहाँ पे आपके पास एक्स की वैल्यू एक वन आ जाएगी, एक माइनस वन और एक plus minus under root minus one या फिर आयोटा आप इसकी जगह पे लिख सकते हैं। तो ये हमारी एक्सरसाइज थी 4.4। होप सो कि इसकी अंडरस्टैंडिंग आपको होगी होगी। अगर इस पूरी एक्सरसाइज में कोई भी चीज़, छोटी सी चीज़ भी आपको समझ ना आई या फिर मैंने कोई मिस्टेक की हो तो आप कमेंट बॉक्स में लाजमी मेंशन करें। इंशाल्लाह मिलेंगे अपने अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।